Hello everyone, welcome to our YouTube channel Nimbus Learning powered by Engineers Academy. ये क्वेश्चन हम देखने के लिए जा रहे हैं यहाँ पे। बोला कि ये क्वेश्चन है कॉमन डेटा क्वेश्चन था। क्लियर सी बात है, ये कॉमन डेटा क्वेश्चन था आपका, जो कि आपके गेट 2004 में पूछा गया था। गेट 2004 में उस टाइम में कॉमन डेटा क्वेश्चंस भी आते थे। बोला कि ये क्वेश्चन जो थे दो दो मार्क्स के होते थे, एक डेटा दिया हुआ है उस पर बेस्ट दो क्वेश्चंस हैं। क्लियर? बोला कि इसी तरीके से आते थे पहले लिंक डेटा क्वेश्चन भी। क्लियर? अगर होगा आपके बुक्स में तो ऑब्वियस बात आपको बताया भी जाएगा वो चीज। देखिए क्वेश्चन क्या है, बोला the laminar flow takes place between closely spaced parallel plates. दो पैरेलल प्लेट्स रखा हुआ है जो कि काफी पास पास है। Clear? As shown in the figure, figure में आपको दिखाया गया है। क्लियर सी बात है। The velocity profile is given by u equals to v y by h. The velocity profile is given by u equals to v y by h. Is that clear? तो ये वेलोसिटी प्रोफाइल आपको दिया हुआ है। क्या बोल रहे हैं आपको? The gap height h, clear बात है, ये जो हाइट है आपका कितना, h is 5 mm and the space is filled with oil. मतलब इसके बीच का जो स्पेस है उसको हम ऑयल से फिल कर चुके हैं। क्लियर बात है, उसे हमने ऑयल से फिल कर रखा है। अब आपको क्या कह रहा है कि specific gravity of the oil दे रखा है, विस्कोसिटी दे रखा है। The bottom plate is stationary and the top plate moves with a steady velocity of v equals to 5 centimeter per second. ठीक है ना? बोल रहे हैं the area of the plate is 0.25 meter. सबसे पहले आपको बोला the rate of rotation of fluid particle is given by, आपको ओमेगा x, omega y और ओमेगा z का वैल्यू पूछ रहा है। क्लियर? आपको सारे वेलोसिटी प्रोफाइल दिए हुए हैं। क्लियर बात है? आपको दे रखा है u equals to v y by h। Clear बात है? U equals to v y by h। तो बोला कि क्या कि अब देखिए आप कैसे निकालेंगे पहले, तो बोला कि आपको एक फॉर्मूला पता होगा रोटेशन का। बोला कि अगर ओमेगा की बात करते हैं तो ओमेगा बराबर होता है हाफ, क्लियर, यहां होता है आपका I j k del by del x, del by del y, del by del z. Clear? और यहां हो गया आपका u v and w। ठीक है ना? अब देखिए बोला गया क्या कि यहां से आप ओमेगा x find out कर सकते हैं, omega y and omega z। अगर आप ओमेगा x की बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा हाफ, और ये टर्म खत्म हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका del w by del y minus del v by del z।
Del W by del y minus del V by del z। Clear सी बात है। अब आप निकालेंगे यहां से del W by del y, तो कहीं दिख ही नहीं रहा आपको। क्लियर सी बात है। बोला कि इसके बाद आप निकाल सकते हैं ओमेगा वाई, तो ओमेगा वाई के लिए ये कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका हाफ, और यहां क्या हो जाएगा आपका del u by del z minus del W by del x। और सिमिलरली अगर आपको ओमेगा जेड निकालना होगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा del v by del x minus del u by del y। तो आप जैसे चाहे वैसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, नहीं तो आपको omega x, omega y, omega z का वैल्यू निकालना है पहले, ये आप ध्यान रखिएगा। क्लियर। अब देखिए क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया गया है। बोला सबसे पहले आपको u दे रखा है कितना, v y by h। Clear बात है। आपको u component दे रखा है, v और w component zero है। क्लियर। तो बोला ओमेगा x, अभी हमने आपको फॉर्मूला दिया हाफ डेल w, कैसे बोला आप यहां देख लीजिए, लिख लीजिए एक बगल में फॉर्मूला ताकि आपको याद ना रखना पड़े। ओमेगा इक्वल्स टू हाफ, आप यहां लिख के रख लीजिए I j k del by del x, del by del y, del by del z, और यहां हो गया आपका u, v and w। Clear. अब बोला गया क्या कि आई जे के, तो ये टर्म और वो टर्म कैंसिल हो गया, तो क्या हो गया del w by del y, del w by del y minus del v by del z। तो बोला कि w और v तो है ही नहीं, तो ये टर्म तो खत्म हो गई ही नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं ओमेगा y की, तो ओमेगा y क्या हो जाएगा del u by del z minus del w by del x, del u by del z minus del w by del x। तो del w by del z तो आपका हो गया जीरो, और del u by del z तो u में y है सिर्फ। क्लियर। तो बोला कि ये टर्म भी आपका क्या हो गया आपका जीरो। क्लियर बात है। तो ओमेगा y का वैल्यू भी आ गया जीरो, और ओमेगा z की बात करेंगे तो ये हो जाएगा half del v by del x minus del u by del y। तो del v by del x तो zero, del v by del x zero, और del u by del y की बात करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका v by h minus sign के साथ, नहीं तो ये हो गया आपका minus v by 2h, minus v by 2h। तो लगे ओमेगा x omega y zero और ओमेगा z का वैल्यू आ गया minus v upon 2h। Clear. तो आप इसमें से ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन कौन सा करेक्ट बता रहा है आपका A option. Omega y omega z zero, sorry omega x omega y zero, और ओमेगा z का वैल्यू कितना हो गया माइनस v by 2h। Clear सी बात है। तो लगे ये हो गया फर्स्ट बिट। अब सेकंड बिट क्वेश्चन देखिए और समझिए कैसे बनाना है इसको। बोल क्या रहा है आपको कि the power required to keep the plate in steady motion. बोला कि प्लेट को स्टीडी मोशन में रखने के लिए कितनी पावर की रिक्वायरमेंट होगी, कितनी पावर की रिक्वायरमेंट होगी, ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे। तो बोला कि क्या कि बहुत सिंपल सा निकलेगा ये क्वेश्चन भी। अगर पावर की बात करते हैं तो पावर बराबर क्या होता है, फोर्स इंटू वेलोसिटी। पावर बराबर अगर बात करें तो क्या होता है आपका फोर्स इंटू वेलोसिटी। देखते रहिएगा, power equals to force into velocity. आपको वेलोसिटी दिया हुआ है, अगर फोर्स निकल जाए तो काम हो जाएगा, और फोर्स बराबर होता है क्या आपका mu A V upon Y।
Clear बात है, mu A V upon Y. आपको सारे वैल्यूज दिए हुए हैं, पुट करेंगे तो पावर निकल जाएगा। क्लियर सी बात है। अब देखिए कैसे बनाइए। लगे इस क्वेश्चन की बात अगर करते हैं तो देखिए फिफ्थ बिट बनाया हुआ है, आपको यू दिया हुआ है, गैप दिया हुआ है, एच का वैल्यू नहीं, जिसे आपने वाई से भी रिप्रेजेंट किया था। इसे हमने अभी जो फॉर्मूला लिखा था इसमें क्या लिखा था आपने, F equals to mu A V upon Y, तो यही आपका एच जो है वाई है। आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया हुआ है ऑयल की, तो अगर डेंसिटी की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा 860, जरूरत पड़े तो। देखिए डायनामिक विस्कोसिटी आपको म्यू दिया हुआ है, क्लियर बात है। टॉप प्लेट वेलोसिटी आपको दिया हुआ है 0.05 मीटर पर सेकंड, 5 सेंटीमीटर पर सेकंड है तो क्लियर। बोला कि एरिया आपको दिया ही हुआ है, तो बोला कि अब according to Newton's law of viscosity हमने फॉर्मूला लगा दिया tau equals to mu V by Y. Clear सी बात है। तो F बराबर क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान से, यहां पे F बराबर हो जाएगा आपका mu A V upon Y, F equals to हो जाएगा आपका mu A V upon Y. Is that clear? तो F बराबर निकल, टाउ बराबर निकल जाएगा म्यू we upon Y. देखिए ध्यान से, फॉर्मूला सेम है, फॉर्मूला कोई नया नहीं है। हमने लिखा था F बराबर mu A V upon Y, और यहां क्या लिखा हुआ है, टाउ बराबर म्यू we by H, और F बराबर म्यू we, अगर यही पुट कर दें इस वैल्यू को तो क्या हो जाएगा mu V A upon H. तो आपको नहीं लग रहा कि दोनों फॉर्मूला जो है वो सेम है? क्लियर बात है। तो यहां से फाइंड आउट हो जाएगा आपका क्या, फोर्स, और जब फोर्स फाइंड आउट हो जाएगा तो यहां से फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर बात है। पावर रिक्वायर्ड, तो पावर रिक्वायर्ड बराबर क्या हो गया आपका force into velocity. Power required बराबर हो गया फोर्स, ये फोर्स हो गया और ये हो गया आपका वेलोसिटी। नहीं, वैल्यू पुट कर दिए तो यहां से पावर का वैल्यू आ गया कितना, 2.5 into 2.5 into 10 to the power minus 5 watt, 2.5 into 10 to the power minus 5 watt. Clear सी बात है। बोले कि क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ आपको एनालाइज करना है कि what you have to find, और उस पर लास्ट लाइन देखना है कि आपको क्या निकालना है, और उसके जस्ट ऊपर कि कौन सा फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, और उसके बाद इसको फाइंड आउट करने के लिए अपने को क्या क्या वैल्यू दिया हुआ है। क्लियर सी बात है, यही देखना होता है अपने को। क्लियर सी बात है। तो ये आपका एक बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपके ये गेट में पूछा हुआ क्वेश्चन का। Clear, okay, thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.